नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपराजिता प्लांट के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। ये एक वाइन होती है जो गर्मियाँ शुरू होते ही अपनी ग्रोथ शुरू कर देती है और साथ साथ इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो जाती है। अब इस समय इस पौधे में फ्लावरिंग शुरू हो गई है, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने कई अपराजिता के पौधे लगा रखे हैं, उनके लिए मैंने किसी गमले का सिलेक्शन नहीं किया, मैंने उनको ज़मीन में ही लगा दिया था और बिना किसी एक्स्ट्रा केयर के इनकी सभी की अच्छी ग्रोथ हो रही है। मैंने इन सभी पौधों को बीज से ग्रो किया था और छः सात दिन में इसके बीज उग जाते हैं और इनकी जल्दी ही अच्छी ग्रोथ हो जाती है। अपराजिता की बेल होती है, जब हम इसको गमले में लगाते हैं तो किसी स्टिक के सहारे इसको सहारा दिया जाता है। यदि हम इस प्लांट को बुशी बनाना चाहते हैं तो इसकी कटिंग करके हम इसको एक पौधे के रूप में ग्रो कर सकते हैं और इस प्रकार जितनी हम ब्रांच की प्रूनिंग करते हैं उतनी ही नई नई ब्रांच निकलती रहती हैं और फ्लावरिंग भी उनमें अधिक होती रहती है। दो साल पुराने मोगरा के पौधे को मैंने ज़मीन में लगा रखा है, उसी के नीचे मैंने अपराजिता के दो तीन पौधे लगा दिए थे और उनकी बेल अब मोगरा के बेल के ऊपर चढ़ गई है और इस प्रकार मोगरा और अपराजिता एक दूसरे को सहारा देते हुए अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। मोगरा का पौधा भी एक बेलनुमा पौधा होता है, इसकी भी बेल की तरह ही ग्रोथ होती है। इस प्रकार इन दोनों की बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। मोगरा और अपराजिता दोनों ही गर्मियों में अच्छी ग्रोथ करते हैं और गर्मियों में ही इनमें फ्लोरिंग होती है। मैंने इन दोनों को एक साथ लगा दिया है, अब इनकी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी और इनको किसी भी प्रकार की स्टैकिंग नहीं करनी पड़ेगी, किसी भी प्रकार का सहारा देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ज़मीन में लगाने पर इन दोनों पौधों की बहुत अच्छी ग्रोथ हो गई है। मोगरा का पौधा तो काफ़ी पुराना है, मगर ये जो अपराजिता की बेल है वो इस मोगरा की बेल के ऊपर चढ़ने लगी है और इसमें फ्लावरिंग आप देख सकते हैं, कई फ्लावर्स इसमें खिले हुए हैं। जब आप पौधों को ज़मीन में लगाते हैं तो उनमें किसी भी प्रकार के एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र या खाद की आवश्यकता नहीं होती है। ज़मीन में लगाने पर अपने आप ही पौधों की अच्छी ग्रोथ हो जाती है। मैंने इन दोनों पौधों में किसी भी प्रकार के खाद का इस्तेमाल नहीं किया है और आप देख सकते हैं कि कितने हेल्दी पौधे हैं। दोनों में ही अच्छी फ्लावरिंग शुरू हो गई है। मोगरा में सफ़ेद कलर के फूल खिलते हैं और इन फूलों को मंदिर में चढ़ाया जाता है। अपराजिता भी एक शुभ पौधा होता है, इसके भी पूजा की जाती है, इसलिए मैंने इन दोनों पौधों को एक साथ लगा दिया है। अब अप्रैल में तेज़ धूप होने की वजह से इन पौधों में अधिक पानी देना पड़ता है। ये ज़मीन में लगे हुए हैं, इसलिए ये गर्मी से बचे रहते हैं। यदि हम इन पौधों को गमले में लगाते हैं तो इनकी एक्स्ट्रा केयर करनी पड़ती और गर्मी में इनको बचाना मुश्किल हो जाता है।
अपराजिता और मोगरा दोनों को अधिक पानी की आवश्यकता होती है। गर्मी के मौसम में तो इनको हर रोज़ पानी देना पड़ता है। मैं इसके गड्ढे में 10-12 लीटर पानी एक साथ डाल देता हूँ और हर रोज़ इसमें पानी देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इनकी कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है और इनके पत्ते चमकदार और ग्रीनिश बने हुए हैं। अपराजिता के ये पौधे पूरे दिन भर की सनलाइट में रहते हैं और इनकी बहुत अच्छी फ्लावरिंग शुरू हो गई है। अपराजिता के फूल एक शंखनुमा होते हैं, इसलिए इन पौधों को हम शंखपुष्पी के नाम से भी जानते हैं। अपराजिता का पौधा ज़मीन में लगाने पर नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ा देता है, क्योंकि अपराजिता एक नेचुरल Nitrogen Fixating plant होता है। इनकी जड़ों में नोड्स बनती हैं जिनमें नाइट्रोजन फिक्सेटिंग बैक्टीरिया होता है और एक रिसर्च के अनुसार पाया गया है कि साल में 30 से 35 प्रतिशत नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ जाती है और nearly 15 to 22 percent natural phosphate, potassium और सल्फर की मात्रा भी बढ़ जाती है। इस प्रकार इस पौधे को दूसरे पौधों के साथ लगाने से मिट्टी में नाइट्रोजन की मात्रा बढ़ती रहेगी। नाइट्रोजन पौधों की हेल्दी ग्रोथ के लिए सहायक होता है और नाइट्रोजन से पत्तों की अच्छी ग्रोथ होती है और पत्तों का डार्क ग्रीन कलर बढ़ता है, इसलिए आप इस पौधे को अन्य पौधों के साथ लगाइए। मोगरा के पौधे में भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है और पूरी गर्मी के सीजन में इसमें फ्लावरिंग होती रहेगी और सफ़ेद रंग के खुशबूदार फूल इसमें खिलते हैं। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि आगे आने वाली मेरी सभी नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.